हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं अपने नेक्स्ट सी प्रोग्राम के बारे में, जो कि हमारा सी प्रोग्राम है कि किस तरीके से हम जो है अरिथमेटिक कैलकुलेशंस को परफॉर्म करेंगे by using switch statement. So students, आइए डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से हम जो है Switch statement के थ्रू अरिथमेटिक कैलकुलेशन को परफॉर्म करेंगे with the help of characters. So यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम में कि यहाँ पर हेडर फाइल्स हैं, हेडर फाइल्स का मेन फंक्शन लिया है हमने। उसके बाद हमने डेटा टाइप लिया है कैरेक्टर और उसमें हमने लिया है वैल्यू नाम से। कैरेक्टर जो लिया है हमने लिया है वैल्यू नाम से। सो, अब आप देखें, उसके बाद हमने इंट डेटा टाइप में दो वेरिएबल्स लिए हैं, नम वन और नम टू। नम वन और नम टू वो वेरिएबल्स हैं जिनके बेस पर हम जो है कैलकुलेशन को परफॉर्म करेंगे, यानी कि जिन नंबर्स की हेल्प से हम कैलकुलेशन को परफॉर्म करेंगे टू नंबर्स की हेल्प से। अब आप देखें प्रिंट एफ में हमने लिखा है एंटर द फर्स्ट नंबर, यानी कि हमें वह फर्स्ट नंबर एंटर कराना है जिस पर हमें कैलकुलेशन परफॉर्म करनी है। देन उसके बाद आप देखें प्रिंट statement में हमने लिया है न्यू लाइन में व्हाट यू वांट, यानी कि आप क्या ऑपरेशन, अरिथमेटिक ऑपरेशन यहाँ पर परफॉर्म कराना चाहते हैं। तो परसेंट सी के थ्रू हमने यहाँ पर जो वेरिएबल लिया था वह वेरिएबल यहाँ पर है हमारा choice. Then print F enter the second number. तो स्टूडेंट आप देख रहे होंगे यहाँ परसेंट सी में हमने जो लिया है वह चॉइस लिया है, जबकि वैल्यू आना चाहिए। तो यहाँ पर मिस्टेक है, थोड़ा वैल्यू लिखना है यहाँ पर। तो प्रिंट एफ में लिखेंगे enter the second number. Next statement में अब वह सेकेंड नंबर सपोज कीजिए हमने वैल्यू में यहाँ पर ले लिया प्लस, ठीक है, तो हम यहाँ पर एडिशन परफॉर्म करा रहे हैं तो सेकंड नंबर एंटर कराएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख रहे होंगे Switch वैल्यू, Switch वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पर उस वैल्यू को केस statement के थ्रू देखना है हमें। अब सपोज कीजिए हमने यहाँ पर जो व्हाट यू वांट में हमने हम रन कराएंगे तो पूछेगा हमसे क्या एंटर कराना है, तो हम प्लस साइन एंटर कराते हैं तो प्रिंट एफ statement के थ्रू वह एडिशन परफॉर्म करा देगा num one plus num two करके, num one plus num two करके। देन अगर हमने चॉइस में लेते हैं माइनस साइन तो वो यहाँ पर सब्सट्रैक्शन परफॉर्म करा देगा, यानी कि num one minus num two, ठीक। अगर हम एस्ट्रिक साइन वहाँ पर एंटर कराते हैं तो वह वहाँ पर प्रोडक्ट यानी कि मल्टीप्लिकेशन को परफॉर्म करा देगा। ओके, देन अगर हम स्लैश साइन लेते हैं तो वह वहाँ पर डिवीज़न को परफॉर्म करा देगा। इस स्लैश साइन के थ्रू हमें जो डिवीज़न का आंसर मिलेगा वह क्वोशेंट मिलेगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पर परसेंटाइल डिवीज़न लिखते तो यहाँ पर हमें रिमाइंडर मिलता। ओके, अगर इन चार केसेस के अलावा हम कोई और केस एंटर कराते हैं तो वह डिफ़ॉल्ट मैसेज प्रिंट करा देगा रॉन्ग चॉइस, यानी कि आपने जो एंटर कराया है वह एक रॉन्ग चॉइस है।
ओके स्टूडेंट्स, सो इस तरीके से हमारा जो है वो अरिथमेटिक कैलकुलेशन परफॉर्म कराएंगे हम by using switch statement. So I hope switch statement का जो लॉजिक है वह आप लोग के अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो आज के लिए थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट प्रोग्राम के साथ। Good bye.